नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी YouTube चैनल लर्निंग हमें दोस्तों आज हम लोग profit and loss के कुछ important question को करने वाले हैं यह important question ऐसा है कि हर exam में पूछा जाता है तो question क्या है एक radio 16% के लाव पर बेचा गया यदि उसे 10% कम पर खरीदा गया होता और 14 रुपिया कम पर बेचा जाता तो 25% का लाव होता तो radio को क्रायमूल ग्याद करें तो चली देखते हैं कैसे इस तरह के प्रश्णों को solve करते हैं एक बर आप इस प्रश्ण को देख लिजेगा तो आप इस तरह के प्रश्णों को solve करने में master हो जाएगा देखिए इस session में जो total मैं 6 question करवाने वाला हूं इसी तरह के question तो आंत तक वीडियो को देखिएगा चलिए पहला question हम लोग solve करते हैं क्या कह रहा है एक रेडियो 16% के लाव पर बेचा गया लाव पर बेचा गया यानि cost prices का अगर 100% मैं मानूंगा तो selling price होना चाहिए 116% लाव पर बेच रहा भाई अब क्या बो खरीदता और 14 रुपिया कम पर बेच देता यानि अभी 116% पर बेच रहा यहां पर जो percent पर बेचागा इन दोनों का बीच का जो difference होगा selling price का यह बोल रहा 14 रुपिया है ठीक है और तो क्या होता फाइनली डील में उसको 25% का लाव होता यानि यहां जो होगा हमें निकालन है 90 percent का 125 percent तो देखो 25 परसेंट को हम लोग क्या लिख सकते हैं 25 percent को हम लोग एक बटे चार लिख सकते और यह आपको पता होगा अगर अपने profit और loss पढ़ा होगा तो अगर हम लोग fraction में लिखते हैं तो यह जो क्या होता है cost price हम लोग इसको मानते हैं profit या loss चौशवी होगा ठीक है तो इस condition में क्या हो रहा profit हो रहा यानि 4 में 1 रुपया का profit हो रहा तो अगर cost price 4 होगा तो selling price क्या होना चाहिए 5 होना चाहिए एक profit हो रहा तो 5 होना चाहिए तो यहाँ पे cost price क्या दिया हुआ 90 दिया हुआ है यानि 4 की value दी हुई है 90 तो एक की value हम निकाल लेंगे 90 by 4 और हमें यहां पर क्या लिखना पांच की value लिखनी है तो पांच की value हम निकाल लेंगे तो यह हो जाएगा 945 यानि 450 बटे 4% यहां पे आपको पता चल गया अगर यह 100% है तो 116 तो यहां से असानी से निकाल लिए लेकिन यहां पे थोड़ा जो value है value के according हम लोग को थोड़ा सा calculation करना पड़ा लेकिन कोई दिकत में आगे जो मैं question बता है उसमें बहुत असानी से हुआ calculation क्योंकि समझ में आ गया यह अगर आपको नहीं समझ में आ तो आगे वाले question में आपको समझ में आ जाएगा आप एक बार ध्यान से पहले देख लिजेगा तीन तीसरा चौथा नंबर का वीडियो question जो देखिएगा ना उसमें बहुत अच्छे से समझ में आएगा तो फिलहाल अभी हमने निकाल लिए और निकाल लिए और निकाल लिए और सेल ही प्रेस निकाल लिया और दॉसरा दोओनू कर स्थेरंस दिए 1121 माइन्स कर लेते क्या है दीजेगा तो कोई फरक नहीं पढ़ने वाला तो 14 रुपिया हमें दिया हुआ ठीक है अब इसको स्वाल्फ करते हैं तो यह हो जाएगा 464 माइनस 454 बटे 4 इक्वल टू 14 ठीक है यह हमारा परसेंट अभी लगा हुआ है इन दोनों को माइनस करेंगे तो यह हो जाएगा 14 परसेंट इक्वल टू 14 गुना 4 तो यह 14 चौदा कट गया तो 1 परसेंट बराबर हमने कितना निकाल लिया प्र हमें क्या निकाल ला 100 परसेंट हमें क्या पुछा यह प्राइस रीडियो का ख्रयमूल क्या होता है 100 परसेंट तो 100 परसेंट बराबर हंड्रेट परसेंट बराबर 4 इंटू 100 तो यह हमारा हो गया 400 तो फॉर्स्ट का अंसर हो जागा थ्री ओप्शन नमबर थ्री चार सुरुपिया रेडियो का क्रायम उलता ठीक है चार सुरुपिया इसको अगर आप लोग इसको रिवर्स ओडर में अगर फिक्स करना चाहिए तो देखिए फिक्स किजिए इसको कि इसको मैं यहां लिखता हूं प्राइस चार सो हमारा निकला तो सेलिंग प्राइस यहां पर हम लोग चार सो परसेंट इसका निकाल देते हैं तो कितना हो चार सो चाहिए ठीक है कि इसको माइनस कर देते चाहिए जुष सेलिंग प्रैस निकल जाता है तो कितना हो जाएगा चार चार जीरो छे में से एक आ गया पांच और यह चार यानि यह जो है हम लोग इसको बेचते कितने में 450 रुपया मगर बेचते तो 14 रुपया का डिफरेंस आता यही तो 14 रुपया का डिफरेंस यही तो दिया हुआ यह 14 रुपया कम पर इन दोनों के बीच का सेलिंग प्राइस वन और सेलिंग प्राइस टू के तो देखिए कितना असानी से यह हमने फिट किया तो अराम से निकल गया ठीक है तो अब आप यह बोल रहा है 25 परसेंट का प्रॉफिट हो रहा तो यह देखिए 360 का अगर 25 परसें से 496 तो देखिए पांच 492 परसेंट निकालेंगे तो देखिए पूरा फिट हो गया आपको पूरा समझ में आ गया तो दूसरा तीसरा चौथा पांचवा चट्था यह मैंने कोश्चन बनाया आप इसको ध्यान से देखिए आपको बहुत अच्छे से समझ में आने वाला ह एक बार आपने समझ लिया तो आप एक्जाम में जितना हल यह इतना कॉंप्लिकेटेड कोश्चन भी नहीं देगा वैल्यू थोड़ा इजी बला देगा तो एक्जाम में आप 30 सेकंड में आप बहुत अच्छे से स्कोर कर पाएंगे इस तरह के प्रशनों को चलिए दूसर कॉश्चन देखेंगे आप तो आपको बहुत कंफ्यूजन आपका जो अगर पहला कॉश्चन समझ में या तो दूसरा कॉश्चन देखने के बाद पूरा आप समझ जाएंगा और आने वाले कॉश्चन जो है चार कॉश्चन सारा मुझे लगता आप ही बनाएंगे ठीक है तो फिर से देखते हैं रीना ने एक वस्तु 25 परसेंट लाप पर बेची इसका मतलब उसका कुछ कॉस्ट प्राइस होगा तो कॉस्ट प्राइस हम मानते हैं ऑल्वेज हंड्रेट परसेंट तो सेलिंग प्राइस हो जाएगा हमारा 125 परसेंट ठीक है यह यहां तक ही जिए यदि उसने 20 परसेंट अधीक पर खरीदी होती तो खरीदने की बात हो रही है तो यह वाला लाइन में हम लोग चेंज करेंगे तो एक 100 परसेंट में खरीदी अगर उसको बोड़ रहा कि 20 परसेंट अधीक पर यानि 120 पर खरीदी होती तो उसे साथ पुर्णांग एक बटे दो का लाव होता तथा 10 उर्पया अधीक में बेची होती यानि 20 परसेंट एक तो अधीक में खरीदो और 10 उर्पया अधीक में बेचो तो इतना लाव होता ठीक है तो यह जो सेलिंग प्राइस है और यहां जो सेलिंग प्राइस होगा इन दुने में 10 उर्पया का difference भी दिया हुआ है और लाव दिया हुआ है साथ पुर्नांग के बटे 2 तो साथ पुर्नांग एक बटे 2 को हम लोग क्या लिख सकते हैं 15 साथ दुनी 14 एक 15 बटे 2 लिख सकते हैं ठीक है 30 बटे 40 यानि 40 के valueदी एक 120 40 के value दीवे 40-चे the cz होता है नीचे में नीचे प्रॉलों को लोग क्र歌 क्रोस आ समान त study एक की value आ जाएगी 3 जब एक की वहले देम में 3 आ गई तो हमें यहां पे क्या निक्ना में कव्म निकालना होघा थो 43 इन टू 3 कर देंगे तो यह हो तो यह एक सो उन्तिस परसेंट हो गया 129 परसेंट यहां पर हंडेट परसेंट था 125 हमने इसली निकाल दिया लेकिन है 120 परसेंट था तो 129 को निकालने के लिए थोड़ा सा लोचा यहां पर करना पड़ता है कैसे यह जो दिया हुआ परसेंट यह जो दिया हुआ है 15 परसेंट का लाव होता है 15 बटे 2 परसेंट का लाव होता है उसको पहले फ्रैक्शन में बदल लेंगे हम लोग 3 बटे 40 आ गया और हम जानते हैं कि प्रॉफिट अन लॉस में जो इस तरह फ्रैक्शन निकालते हैं तो बॉटम वाले को हम हम निकाल ले हमने 129 हो गया अब यह असानी fulन गया 129 से जो हमें दियाक्ट न। तो यह कितना हो गया 25 चार्फन बराबर दस गया तो हमें क्या निकानाबना है 100 परसेंट कितना अब निकालना तो एंट्रेड इंटू टैन डिवाइड़ वाइड़ फॉर चार से कार देंगे हैं पचीस और पचीस गुना दस हो गया अड़ाइसो यह तो फिप्टी आंसर हो जाएगा हमारा तो दो का ऑप्षिन नंबर फॉर आंसर हो जाएगा चलिए नेक्स्ट हम लोग देखें तीसरा कोश्चन आपके समख चाह गया तीसरा कोश्चन हम लोग देखते हैं थर्ड कोश्चन को कैसे सॉल्व करना तीसरा कोश्चन कहता है एक वैक्ती ने एक वस्तूँ 10% हानी पर बेज दी तो कॉस्ट पराइस उसका कुछ होगा 100 परसे पे हीं बेज दिया उसने यदि वह से 20 पर्संट कम पर खरीदता यानि यदि वह S Too और परुपया अधिक पर बेज तयों इन दोना का ॱाइदि कुधाowski कितना है परुपया इन दोनों के बिच और दूसरा ॉल्हूं बीच का 55 रुपया बोल रहा डिफ्रेंस 55 रुपया अधिक पर बेचता तो उसे 40% का लाव होता यानि यहां से उसको इस कोस्ट प्राइस के एकॉर्डिंग लिए उसको 40% का लाव होता यहां पर ठीक है यानि यहां पर हमें निकालना है आशी का 140% हम निकाल लेते हैं यहां से यह दोनों काट देते हैं यह दोनों तो यह आजाएगा आठ चोके 32 का दो 8,311 111 111 121 12% यहां पर ठीक है तो अब इसके बाद क्या करेंगे हम लोग उसके बाद इसको थोड़ा साम लोग सही से लिख देते हैं यह हमारा 55 रुपीज था डिफरेंस तो अब हो गया हमारा काम असान हो गया आप क्या करेंगे इन दोनों का डिफरेंस हमें पता चलिया 112-90% बराबर दिया हुआ है 55 तो यह कितना हो गया 10 10 20 और 22 22% बराबर 55 तो हमें क्या निकालना 100% अल्वेज हमें क्या क्रें मूल निकालना तो हम हमें 100% निकालते हैं तो 100% इकोल तो हो गया 55 इंटू 100 डिवाइड़ वाइड़ वाई ट्वंटीटू तो 11 221 12 11 55 और यह 2 से कार देंगे 25 से 100 तो यह आ गया फिर अगें हमारा आंसर आ गया 250 आप्शन नमबर 3 ठीक है यह दोनों को multiply कर देंगे तो यह 250 हमारा answer आगिया देखिए यह हमने कितना fast किया तो धीरी धीरे जैसे आप solve करते जाएंगे तो easy आपको लगता जाएगा सुरुवात में आप देखेंगा first question तो लोगीगा कितना hard है next question देखते हैं उसके बाद आपको और अच्छा से फिर आप बहुत दो-चार बार practice करेंगे तो बहुत easily आप exam में बना पाएंगे ठीक है तो चलिए तीन नमर हो गया complete अब हम लोग आगे बढ़ते हैं तो चलिए आ 100% मान लेते हैं और selling price मान लेते हैं 110% पर बेच रहा यानी 110% हो जाएगा second line में क्या गाता है यदि उसने उस घोड़े को 20% कम पर खरीद कर 20% कम पर खरीदनी की बात हो रही है तो यहां पर 80% होगा और 10 रुप्या अधिक में बेचता है यानी जो selling price 2 है इन दोनों के बीच में 10 रुप्या का difference दिया हुआ है और यहां पर क्या बोड़ रहा है तो उसे 40% का लाव होता है यानी 80% का हम निकाल देंगे 140% तो यह कट जाएगा दो बार दो जीरो कट गया 14 गुना आठ हो जाएगा 112 आठ चोके 32 आठे कम आठ और चार बारा सॉरी 112 ठीक है तो यहां तक हम आ गए 112 परसेंट हो गया अब इसके बाद जो लास्ट वीडियो में हमने जैसे किया था असानी से इन दोनों का difference हमें मिल गय एक सो बारा परसेंट माइनास 110 परसेंट बराबर दिया हुआ दस रुपीज तो यह कितना हो गया कि दो परसेंट की वैल्यू आ गई 10 रुपिया तो 100 परसेंट की वैल्यू आ जाएगी इतना तो दो पचे दस कार देते हैं सो गुना पांच पांसो तो आप्शन नंबर एक आंसर आ जाएगा ठीक है 500 रुपीज घोड़े का क्रेमूल कितना था 500 रुपिया था तो चलिए पांचवा कोश्चन देखते हैं दो कोश्चन बचा हुआ पांचवा और छठा तो पांचवा कोश्चन हम लोग देखते हैं शिफ्थ कोशन हो सके तो मैं छटा कोशन आपके लिए छोड़ दूंगा अगर आप ट्राइ करना चाहे तो आप ट्राइ किजिएगा और कमेंट बॉक्स में जबाब दीजिएगा कि आपको समझ में आया है या नहीं ठीक है तो चलिए पाच्वा कोशन क्या गया था एक आदम यानि वह इसे अगर 80% पर खरिता और 100 रुपया अधिक मुल्पे बेशता यानि इन दोनों के बीच का डिफ्रेंस दे दिया 100 रुपया सेलिंग प्रैस वान और सेलिंग प्रैस टू कर बीच का अंतर दिया 100 रुपया तो उसे 40% का लाब होता तो 40% का लाब यानि 80 जो है य यह दोनों जो कार देंगे 148 आ गया आठ चोके 32 एक सो बारा एक सो बारा परसेंट हो जाएगा ठीक है तो अब यह दोनों का डिफ्रेंस आ गया इन दोनों का डिफ्रेंस हमें कितना पता चलिया है दो परसेंट इसको मैं लखी देता हूं यहां 112-110 परसेंट बराबर 100 रुपया दिया हुआ है तो हमें 2% बराबर निकल गया मेरा 100 रुपया तो 100% इक्वल टू 100% इक्वल टू इसको 100 से से मल्टिप्लाइ करेंगा और 2 स से डिवाइट कर देंगे तो यह हमारा जाएगा पांच हजार रुपया ठीक है तो पांच हजार कहां देखते हैं ऑप्शन नमबर तीन आंसर हो जागा तो वेरी इजी कोशन है तो देखिए पहला जो दो कोशन मैं बताया था तो आपको लग रहा कितना हाड कोशन है लेकिन अभी अभी मैंने जो तीन कोशन मताया मैंने तो कितना असान लगा बहुत असान से बनेगा एक्जाम में कोई कन्फूजन नहीं होगा आपको कोई गल्ती होने के संभावने नहीं रहेगी काफी जी रहेगा धीरी धीरी इसको प्रैक्टिस कर लेंगे आप तो आप कभी- है और अफ में निकले निकॉलेशन से आप आंसा निकाल लेंगे ठीक है तो चलिए यह पांच कहांडेट परसंट निकाल लिया हमने ट्लिवीजन का क्रेम वुल पांच हजार तो चार कोशन हमने बनाया था चार कोशन जो एकदम एक परकार के थे च्छटा कोशन पांच किसी मूली पर बेचने पर एक व्यक्ति को 20 परसेंट का लाव होता है यानि अगर 100 रुपया अगर समान होगा कोई भी चीच कॉस्ट प्राइस तो उसको कितने में बेच रहा और 120 रुपया में बेच रहा उसको तो देखो 100 रुर्पया में खरीद पर में कोई अंतर यहां हमें 20 परसेंट रहा है कितना पर्सेंट का लाव हो रहा तो साफ सफ हमें दिख रहा कि 140 रुपया का लाब हो रहा, 140 रुपया का लाब हो रहा, कितने पर 100 रुपया कोस्ट प्राइस होने पर इसका परसेंट निकाल देते हैं, तो यहां से कड़ जाएगा, तो 140% का लाव हो रहा है तो यह answer हो जाएगा 140% यह आसानी से निकल गया अगर हमने यह 5 question आपने अगर बढ़ियां से समझा गए तो यह 6 question तो बहुत आसानी से आप बना लेंगे ठीक है तो यह 6 question हमने बनाया आपको बताया दोस्तो लगता है आपको कि आपको समझ में आया और मेरा content question का जो category में ने चुना वो सही था अच्छा है तो आप हमारे channel से जूड सकते हैं कभी-कभी मैं इस तरह के वीडियो देता रहता हूं तो comment करके बताईएगा जरूर कैसा लगा उसमें improvement करनी कि अगर कोई गुंजाइस होगी तो definitely I'll try to do that ठीक है thanks for thanks for watching next video में मैं कुछ और question अलग-अलग प्रकार के जो exam oriented question मैं वही लेकर आता हूं ठीक है दोस्तो thanks for watching bye bye good bye good luck